तो दोस्तों अगर आप Redmi का कोई भी मोबाइल यूज़ करते हैं तो Redmi के मोबाइल में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये देखने को मिलती है कि मान लीजिए कि आप अपने मोबाइल को कहीं पे छोड़ देते हैं या मान लीजिए कि आपको मोबाइल कहीं पे भुला जाता है। अब होता क्या है कि जिस बंदे को ये मोबाइल मिलता है तो सबसे पहले क्या करता है कि आपके मोबाइल को यहाँ पे स्विच ऑफ करता है। स्विच ऑफ कैसे करता है तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके मोबाइल में यहाँ पे लॉक लगा हुआ है और लॉक लगने के दौरान भी अगर वो power button को यहाँ पे दबाएगा तो दबाने पे यहाँ पे Power off वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और वो क्या करता है कि Power off पे क्लिक करता है, क्लिक करने के बाद यहाँ पे Power off पे क्लिक करेगा और आपके मोबाइल यहाँ पे स्विच ऑफ हो जाएगा। आपको यहाँ पे टाइम ही नहीं मिलेगा कि आप अपने मोबाइल में कॉल करके पता लगा सके कि आपका मोबाइल कहाँ पे है। तो दोस्तों इसी के बारे में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप यहाँ पे power button को डिसेबल कर सकते हैं। और डिसेबल जैसे आप यहाँ पे कीजिएगा तो वो बंदा यहाँ पे अगर power button को दबाएगा तो दबाने के दौरान क्या होगा कि यहाँ पे Power off वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो इसके लिए चलिए सिंपली सबसे पहले मैं अपने मोबाइल को यहाँ पे ऑन कर लेता हूँ। और ऑन करने के बाद सबसे पहले आपको काम क्या करना है, अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाना है। तो चलिए मैं यहाँ पे मोबाइल के सेटिंग में जाऊँगा। जैसे आप यहाँ पे मोबाइल के सेटिंग में जाते हैं, सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा एडिशनल सेटिंग का। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो एडिशनल सेटिंग वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। वहीं पे एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा जेस्चर शॉर्टकट का। ये आप देख सकते हैं जो जेस्चर शॉर्टकट वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आप क्लिक करें। और जैसे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो जेस्चर शॉर्टकट का काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। वहीं पे एक ऑप्शन मिलेगा लॉन्च गूगल असिस्टेंट का, सबसे ऊपर में ही आपको मिल जाएगा लॉन्च गूगल असिस्टेंट का, इस पर आप क्लिक करें। और इस पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो आप क्या करें कि इसको ऑन कर दें। इसको अगर आप यहाँ पे ऑन कर देते हैं, ऑन करने के बाद देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें लिखा हुआ है कि अगर आप यहाँ पे power button को प्रेस करते हैं तो गूगल असिस्टेंट यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। तो यहाँ पे 0.5 सेकंड मतलब एक सेकंड से भी कम यहाँ पे लिखा हुआ है कि 0.5 सेकंड अगर आप यहाँ पे प्रेस कीजिएगा तो गूगल असिस्टेंट यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि अब अगर आप यहाँ पे power button को यहाँ पे प्रेस कीजिएगा तो प्रेस करने के दौरान देख सकते हैं यहाँ पे गूगल असिस्टेंट इनेबल हो जाता है, यहाँ पे पावर ऑफ वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। उसी प्रकार अगर मैं मोबाइल को यहाँ पे लॉक कर देता हूँ, लॉक करने के बाद अगर मैं यहाँ पे power button को दबाऊँगा तो देख सकते हैं power button को दबाने पे यहाँ पे क्या हो रहा है कि पावर ऑफ वाला ऑप्शन यहाँ पे डिसेबल हो चुका है। वो बंदा जितने बार भी यहाँ पे power button को दबाएगा तो आपके मोबाइल को यहाँ पे पावर ऑफ नहीं कर सकता है, स्विच ऑफ नहीं कर सकता है। और आपको यहाँ पे टाइम मिल जाएगा अपने मोबाइल में कॉल करने का कि आपका मोबाइल कहाँ पे यूज़ हो रहा है। अब मान लीजिए कि आपको ये बंद करना है तो बंद करने के लिए सिंपली आप फिर से क्या कर सकते हैं कि अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाएँ और सेटिंग में जाने के बाद फिर से आपको एडिशनल सेटिंग में चले जाना है। देन आप यहाँ पे जेस्चर शॉर्टकट में चल जाए, गूगल असिस्टेंट में जाए और इसको आप यहाँ पे बंद कर दें। और जब आप यहाँ पे बंद कर दीजिएगा तो फिर से आप यहाँ पे power button को दबाइएगा तो पावर ऑफ वाला ये ऑप्शन यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए।